आप चांदी का चम्मच लेके पैदा हुए हैं।
जो लोग चांदी का चम्मच लेकर पैदा होते हैं।
कुछ समझे दया?
कुछ समझे दया? नहीं समझे? आहा, बिल्कुल सही समझे हैं। Manish Kashyap का कॉपी करने लगे माननीय प्रधानमंत्री Narendra Modi जी। जी हाँ दोस्तों, इसलिए तो वीडियो क्लिप शुरू में दिखा दिए, नहीं देखे। दरअसल पूरा माजरा क्या है जरा समझिएगा और उसके बाद पूरा वीडियो जरूर देखिएगा, प्लीज पूरा वीडियो जरूर देखिएगा, क्योंकि इसी में हम आपको बताएंगे कि Manish Kashyap अपना पैर पीछे क्यों किया, मतलब कि क्यों Manish Kashyap चुनाव नहीं लड़े, क्यों Manish Kashyap अपना पैर पीछे कर लिए, बीजेपी में शामिल हो गए और संजय जायसवाल जी का प्रचार करने लगे। सब बात बताएंगे, पूरा वीडियो जरूर देखिएगा। सबसे पहले आपको कैसा लगा शुरुआत वाला, ये वाला, ये वाला कमेंट बॉक्स में जाकर लिखिए तो कैसा लगा। मतलब पहले Manish Kashyap बोले चांदी के चम्मच लेकर पैदा होने वाले, और उसके बाद Narendra Modi जी बोल रहे हैं वही बतवा, चांदी के चम्मच लेकर पैदा होने वाले। मतलब नहीं समझे? अरे कुछ समझे दया। हाँ क्या वही चीज कि Manish Kashyap का कॉपी करने लगे माननीय प्रधानमंत्री श्री Narendra Modi जी। इससे साबित हो गया कि कहीं ना कहीं Narendra Modi जी भी Manish Kashyap का वीडियो देखते होंगे। ऐसा हम नहीं कर रहे हैं, ऐसा लोग कह रहे हैं। इससे ये जब वीडियो क्लिप जैसी वायरल हुआ है वैसी सब लोग कहने लगे हैं कि Manish Kashyap का कॉपी करते हैं प्रधानमंत्री। क्या यह सच है? मुझे नहीं पता। जो बात हम जो लिखा हुआ था वो बता दिए हैं। आगे बढ़ते हैं, दरअसल पूरा माजरा समझाते हैं आपको कि माननीय डॉ-, डॉक्टर न-, माननीय प्रधानमंत्री श्री Narendra Modi जी का ये जो भाषण था ये कहाँ का है, तो जान लीजिए। आज पूर्वी चंपारण, जहां से डॉ-, डॉक्टर, डॉक्टर राधा मोहन सिंह, डॉक्टर है कि नहीं है? नहीं, राधा मोहन सिंह डायरेक्ट है। अच्छा हाँ, तो पूर्वी चंपारण से जो सांसद का उम्मीदवार है बीजेपी से, वो है राधा मोहन सिंह। वही राधा मोहन सिंह के चुनाव प्रचार के लिए आए थे। कौन? कौन? मोदी जी, Narendra Modi जी। वही तो भाषण दे रहे थे, वही तो बोल रहे थे। और एगो फोटो आपको दिख रहा है, दिख रहा है, नहीं दिख रहा है? दिख रहा है ना? हाँ दिख रहा होगा। पता ही कौन है? हाँ ये है बेतिया, पश्चिमी चंपारण, हाँ Manish Kashyap का जिला, हाँ वहीं के ना प्रत्याशी डॉक्टर संजय जायसवाल जी प्रधानमंत्री Narendra Modi जी से जो मिल रहे हैं ना, दिख रहा है फोटोवा में। तो अब हम जो बोले थे कि पूरा वीडियो देखिएगा, काला बोले थे वो सुन लीजिए, और ये बात भी सुन लीजिए कि Narendra Modi जी के हाथ जे पर पड़ेगा ओकरा कोई हरा सकता है? ना ना बताइएगा, हरा सकता है? ना ही हरा सकता है। तो manish kashyap अपना पैर पीछे क्यों किए, उस पर जरा चर्चा कर लेते हैं और उसके बाद लास्ट में आपको एगो बहुत बड़ा चीज बताएंगे। बता ही देते हैं, सोच रहे हैं कि यह वीडियो में बता देते हैं, वो वाला बात जरूर सुन के जाइएगा कि आखिरकार manish kashyap जो है वो विधानसभा के बाहर फोटो खिंचवाए थे क्या सोच करके, और फेसबुक पे कुछ लिखे हैं क्या सोच करके, और एकदम विपिन सर को भी रेल दिए हैं, ओहो बतवा सब अंतिम में बताएंगे। करते क्या हैं आप लोग, वीडियो पूरा नहीं देखते हैं और आधा पर से देख के भाग जाते हैं। बढ़िया बढ़िया बात तो हम लास्टे में बोलते हैं, तो लास्ट तक बने रहिएगा। चलिए बात करते हैं आगे का। अब आगे का बात यह है कि पश्चिमी चंपारण बेतिया से डॉक्टर संजय जायसवाल जी खड़े हैं। अच्छा, जब पश्चिमी चंपारण से डॉक्टर संजय जायसवाल जी खड़े हैं तो उनका चुनाव प्रचार करने के लिए अमित शाह तो अबे किए थे, मोदी जी भी आगे पूर्वी चंपारण में। तो जरा सोचिए कि क्या ये बात manish kashyap को नहीं मालूम था कि अगर वो निर्दलीय चुनाव लड़ते हैं पश्चिमी चंपारण से और बीजेपी का कोई कैंडिडेट रहता है तो क्या चुनाव प्रचार करने के लिए ऊपर के शीर्ष नेतृत्व से नेता लोग नहीं आएंगे? आएंगे। तो बस manish kashyap को ही पता था कि जैसे ही मोदी जी आएंगे वैसे ही सारा जो मेरा वोटर समर्थक है सब कहीं घूम ना जाए। ऐसे ज़रूरी नहीं है कि घूम ना जाए, मतलब एगो बात करे, हो सकता है कि मोदी जी के कोई फैन हो, मोदी जी के काम से कोई खुश हो और manish kashyap को वोट ना दे। शायद ये वजह है, शायद ये वजह हो सकता है कि manish kashyap अपना पैर पीछे खींच लिए, क्योंकि उनको पता था कि डॉक्टर संजय जायसवाल जी कोई छोट मोटा आदमी तो न है, हम तो आराम से चुनाव जीत नहीं सकते हैं क्योंकि वोट कटवा बनेंगे। काला कि एक तरफ मदन मोहन तिवारी पार्टी के नाम पे वोट मिलेगा ही मिलेगा, ललटनिए जरी ओहो पे मिलेगा, पंजा छाप पे भी मिलेगा, यानी डॉक्टर संजय जायसवाल जी को कमल छाप पे मिल जाएगा। ऊपर से चिराग पासवान जी भी आए थे पूर्वी चंपारण मोतिहारी प्रचार करने के लिए राधा मोहन सिंह जी का। तो अब कुल मिलाकर बात यह है कि manish kashyap को यह मालूम था कि निर्दलीय चुनाव अगर लड़ते हैं तो वो हार जाएंगे, ये कन्फर्म है। और हो ना हो हार भी जाएंगे, और हो ना हो बीजेपी के कैंडिडेट डॉक्टर संजय जायसवाल भी हार जाए और जीते कौन? मदन मोहन तिवारी, हो ना हो। तो इसलिए manish kashyap अपना पैर पीछे खींच लिए। मैं कोई समर्थन नहीं कर रहा हूं manish kashyap का कि भले वो चुनाव नहीं लड़ रहे हैं, भले वो बीजेपी में शामिल हो गए हैं, ठीक है, हम कोई समर्थन नहीं कर रहे, जो बात है वही बता रहे हैं। कमेंट बॉक्स में उट पटांग चीज ना लिखिए। चलिए अब हम बात करते हैं manish kashyap ने विपिन सर को फिर रेल डाला है। कैसे रेल डाला है तो आपको दिख रहा होगा एगो स्क्रीनशॉट, क्या लिखे हैं, तुम जलना नहीं, हमको दिखाई नहीं दे रहा, लेकिन इसी ने कुछ लिखा हुआ है कि तुम जलना बरकरार रखो, हम जलजला बरकरार रखेंगे, ऐसे कुछ करके लिखे हुए हैं, देख सकते हैं आप, लिखा हुआ जो भी है, ये इनडायरेक्टली जो है, डायरेक्टली नहीं लिख रहे हैं कि हाँ विपिनवा हम तोरे बोले तो दियो, ऐसे नहीं, लेकिन इनडायरेक्टली विपिने सर को रेल रहे हैं कि तुम बड़ा जो जल रहा है हमरा से, तुम जलते रहो, हम जलाते रहेंगे, हमारा जलजला बरकरार रहेगा। आप देख सकते हैं कि फेसबुक पर पोस्ट किए हैं manish kashyap, यानी कि manish kashyap ने फिर से विपिन सर को रेल दिया है। रेलगाड़ी वाला रेल नहीं, ये दूसरा रेल होता है, समझते हैं ना? हाँ, समझदार तो है ये। अब बात करते हैं कि manish kashyap का एक बहुत बड़ा जो हम बात बताना चाहते हैं, फोटो दिख रहा है, एगो दिख रहा है फोटो, वाह वाह वाह, देखिए ये फोटो पोस्ट किए हैं manish kashyap दो दिन पहले, विधानसभा के बाहर खड़ा होकर के एकदम इस पोज में खड़ा है और फोटो खिंचवाए हैं। पता है जिस समय फोटो manish kashyap खिंचवा रहा है उस समय manish kashyap के माइंड में क्या चल रहा है कि एक न एक दिन ये विधानसभा के अंदर घुसेंगे तो जरूर, चाहे जो हो जाए झुकूंगा नहीं साला। इस फोटो को देखिए, आपको लग रहा होगा कि manish kashyap के अंदर में वो गर्मी है खून में कि वो सोच रहे हैं कि जिस दिन मौका मिले मैं उस दिन इस विधानसभा में घुसूंगा जरूर। और ये फोटो जानते हैं कब की है? लगभग आज से तीन या चार साल पहले की फोटो है जो manish kashyap फिर से अपने फेसबुक पे पोस्ट किए हैं। इसका मतलब इशारा क्या है कि manish kashyap चाहते थे पहले से ही कि वो विधानसभा के अंदर घुसे। manish kashyap पहले से ही चाहते थे कि वो नेता बने और वही आज उनका सपना पूरा हो गया। अब भाई पूरा होगा, आज नहीं तो कल manish kashyap को विधायकी का टिकट मिलेगा, वो विधानसभा में घुसेंगे ही। मतलब घुस गए बीजेपी में तब विधानसभा में घुस ही रह जाएंगे जी। इसी को कहते हैं कि अगर कोई इंसान चाहे अपने दम से, अपने मेहनत से, तो हर चीज को पा सकता है। अब आते हैं जरा एगो बहुत इंपॉर्टेंट बात बताना है, वो जरा सुन के जाइएगा। पहले तो बहुत बहुत धन्यवाद आपका, यहाँ तक वीडियो देख रहे हैं तो आप लोगों का तहे दिल से बिट्टू सिंह प्रणाम करता है, धन्यवाद देता है। हम एक वीडियो लाए हैं द एस एस क्रिएशन पर, बड़ा बढ़िया वीडियो है, बिहारी को गवार समझे क्या, इतना अच्छा वीडियो है, कोई गाली गलौज नहीं है, एकदम बिहारी को किस तरीके से लोग सोचते हैं कि बिहारी जो होता है गवार होता है, अनपढ़ होता है, फटीचर होता है, लेकिन बिहारी ओरिजिनल क्या होता है बिहारी, उसके लिए मैंने वीडियो बनाया है। लेकिन पता है उस वीडियो को लोग मात्र तीस या चालीस लोग देखे हैं। और पता है वो जो मुजफ्फरपुर का छोरा है जो माए बहन करते रहता है, उसको लोग एक एक करोड़ और दो दो करोड़ देखता है। अच्छा बताइए, हम लोग बिहार के, बिहार को बदलने की बात करते हैं और अच्छे अच्छे कंटेंट को हम लोग देखना भी पसंद नहीं करते हैं और गाली गलौज करने वाले को इतना, इतना ता-, इतना ताव से देखते हैं।
शर्म करना चाहिए ना। फिर कहला बोलते हैं कि बिहार को बदलना है, बिहार को बदलना है तो फिल्म इंडस्ट्री को भी तो बदलना होगा। चलिए इस पर एक खूब आवाज़ उठाएंगे हम। अभी तो चलिए सिर्फ बता दिए हैं आप लोगों को कि ज़रूर जाके द एस एस क्रिएशन पर मेरी वीडियो आई है, या फिर इस वीडियो के ख़त्म होते ही यहाँ पर आपको एंड स्क्रीन में वो वीडियो चलने लगेगा, मतलब चलने लगेगा, आ जाएगा, उस पर क्लिक कीजिएगा तो वीडियो चलना शुरू हो जाएगा। तो इस वीडियो को जाकर देखिए और सोचिए कि देखिए कि कितना अच्छा वीडियो हम बनाए हैं। अगर नहीं अच्छा लगेगा तो कमेंट में लिखिएगा कि नहीं अच्छा लगेगा, बिना गाली गलौज किए कितना अच्छा बनाए हैं, लेकिन वीडियो नहीं चल रहा है क्योंकि उसमें हम माँ बहन का गाली नहीं दिए हैं, और जहाँ माँ बहन का गाली होता है वो वीडियो खूब चलने लगता है। बस इतना ही कहना है। Thank you so much इतना देखने के लिए, इतना प्यार देने के लिए। देते रहिए, आशीर्वाद देते रहिए, भगवान आपको खुश और सलामत रखें। बस आज के लिए इतना ही है। मेरा नाम बिट्टू सिंह है, आप इस वीडियो को the Bittu Singh पर देख रहे थे। जय श्री राम, हर हर महादेव, जय बिहार, जय हिंद।